प्रमुक शहरों में से एक है जो गुजराती, मारवाडी, पंजाबी, जैन और सिंधी की व्यावसाइक समझ का प्रतिन देत्व करता है आज सूरत डायमंड और टेक्स्टाइल बिजनसेज का व्यावसाइक केंद्र है सूरत देश का कपड़ा उद्योग केंद्र वभरत की सिल्क सिटी के रूप में भी जाना जाता है वर्तमान सूरत में 500 मिल्ज, बाजार में 85 हजार से अधिक दुकाने, 7 लाख लूम्स के साथ ही 1 लाख एम्ब्रॉइडरी योनिट्स हैं मिलों या उद्योगों में 1.5 लाख से अधिक कारेरत लोगों के साथ शहर में सालाना लगभग 30 हजाल लाख मीटर कपड़े का उद्पादन होता है सूरत में प्रतिवर्ष लगभग 500 बिलियन रुपए की बिक्री होती है राज्य और राष्ट में कपड़े का सबसे बड़ा निर्माता होने के नाते वो निर्माताओं द्वारा इस्तिमाल किये गए बहतरीन गुन्मत्ता के कपड़े के लिए जाना जाता है सूरत में कपड़ा माट की प्रशंसा वहां मिल रहे कपड़े की गुन्मत्ता के कारण की जाती है चाहे वो कटन हो, पॉलियेस्टर हो, रेशम हो या कोई अन्यप्रकार यहां सभी प्रकार के कपड़े मिलते हैं भारतिय संस्कृति को अवगत करते, अलग जीवन शैली और सीमा शुल्क को दर्शाते हुए, देश के विभिन वर्ग और परंपरा की खोज करते हुए करता के सीमा करते हैं एक बेहत अच्छी तरह से तयार की हुई वास्तुकला के साथ ही कलात्मक और खुबसूरत बनावट है अध्भुत उन्नयन के साथ एक मंत्रमुध कर देने वाली डिजाइन एक मंत्रमुध कर देने वास्तुकला के साथ हुई वास्तुकला के साथ है ये पैनल का उप्योग करके एक अच्छी तरह से तयार किया गया एक शांदार कमर्शल फेशन हम्ब है जो कपड़ा पाजार से सिर्फ चलने की दूरी पर है और सूरत में मिल्लेनियम हाउस के पास स्थित है सूरत के शहर में ग्याद हों या अग्याद सभी के लिए अल्टिमेट टेक्स्टाइल हम तक पहुचना बहुत ही आसान है चहे आप शुरुआत सूरत एपोट पारले पॉइंट आठवा गेट मजूरा गेट उधना दरवाजा मिल्लेनियम मारकेट या रगुकुल मारकेट या मिल्लेनियम हाउस से करें आप बड़ी आसानी से हैपी होम टेक्स्टाइल हम तक अपनी उप्युक्तता के अनुसार पहुच सकते हैं ये प्रसिद्ध हैपी होम ग्रूप द्वारा एक प्रोजेक्ट हैपी बेंचमार्क टेक्स्टाइल हम अाले दोड़ी आसानी से हैपी आसानाँ से करें कि ये जोड़ी आसे हैपी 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 है बड़ी देनियम हम एक रहता है हैपी बेंचमार्ग एक ही जगए है जो विश्वास से परे अनुभव के साथ विकसित किया गया जाएंट कमेर्शल हाब है एक विशाल व्यावसाई केंड्र अद्भुत वातावरण के साथ एक आकरशक जगए कपड़े के खरीदारी के लिए शोभायुक्त बनावट और डिजाइन इमारत को मनमोहक के साथ ही आकरशक बना देता है एक आश्चर्य जनक वानिजिक केंड्र अद्वितिय और देजस्वी बाहरी उपस्थिती के साथ जहां सब अपनी फैशन आवश्चक्ताओं को पूरा कर सकते हैं इमारत में दो बड़े टावर्ज शामिल हैं विंग ए और विंग बी जनमें आठाठ मनजिले हैं इस इमारत में प्रवेश करते ही प्रवेश द्वार पर मेटल डिटेक्टर के साथ एक विशाल रिसेप्शन एरिया है कलात्मक और विलक्षन मूर्थियों के साथ बड़े पैमाने पर रिसेप्शन एरिया के साथ साथ सहायता और ग्राहकों के मार्ग दर्शन के लिए प्रशिक्षित व्यक्ति हैं जो आपको आसानी से किसी भी परेशानी और मिस गाइडन्स बिना किसी भी विशेश दुकान तक पहुँचने के लिए गाइड करते हैं हैपी बेंचमार्क में स्पेशी और अच्छी तरह से डिजाइन लॉबी रचनात्मक बनावट के साथ एक आकरशक लुप प्रदान करता है यहां 57,500 स्क्वेर फीट का एक विशाल सेंट्रल ग्रांड लाउंज भी है दोनु टावरों विंग में विशाल काई ग्राहकों के लिए लिफ्टें जो अलग-अलग मंजिलों तक उनका नेत्रित्व करती है हैपी बेंचमार्क में कट्टेक मंजिल पर फ्लोर मैप है जिसकी मदद से ग्राहक आसानी से दुकान के लिए खुद को निर्देशित कर सकते हैं हैपी बेंचमार्क, डेनिम, ड्रेस मिटेरियल, सारीज, लेगिंग्स और भी बहुत कुछ की खरीदारी के लिए भारत का सबसे बड़ा होलसेल टेक्स्टाइल मारकेट है अलग-अलग शहरों से व्यापारी विशेश रूप से अपने होलसेल और रीटेल व्यापार के लिए कपड़ों की खरीदारी के लिए यहां आते हैं लंबे समय और कई घंटों तक चारों और जाकर खरीदारी करने के बाद किसी का भी मन करेगा कि कुछ आराम किया जाए और भूप मिटाई जाए जिसके लिए है एक रेस्टरांट Wing A और Wing B को जोड़ता हुआ एक रास्ता है जिसका उपयोग करें और किसी भी असुविधा के बिना अन्य Wing में जा सकते हैं दोनों तावर प्रतिक दुकान को ब्लॉक और ब्लॉक को दुकान से जोड़ता है विंग A और विंग B दोनों की नकाशी और बनावट की डिजाइन अनोखी और अगभुत है प्रेचुर मात्रा में लोगों के लिए निरीक्षन, दुकान और आराम करने के लिए की जगह के साथ अगभुत निर्मान किया है लॉबी में हैं विशिष्ट सीटें जहां लोग बैठ कर बात कर सकते हैं कि ये एक उत्रिष्ट जगे है खरीदारी के लिए शानदार जल निकायों के साथ हैपी बेंचमार्ग फैशन रैम भी प्रदान करता है दुकान मालिकों को अपने ब्रैंड और डिजाइन पबलिक को दिखाने के लिए ताके वे बैठ के देख सकें किसी विशेश कपड़े या पोशाग उनके द्वारा पहन कर कैसा लग सकता है हैपी बेंचमार्ग खरीदारी के लिए चित्ता कर्शक माहौल प्रदान करता है साथ ही ग्राहकों के लिए पार्किंग की परियाब्त जगे है पारकिंग के लिए बेस्मेंट पारकिंग के साथ तीन लेवल्स हैं और टेंपो के लिए एक अलग रनवे है जो दुकानों के लिए माल लाता है जो स्टॉक यार्ड तक जाता है जहाँ वे टेंपो पार्क और माल अनलोड कर सकते हैं यहां टेम्पो लिफ्ट भी है जिससे माल सीधे सम्मंधित दुकानों पर अनलोड किया जा सकता है यहां कन्वेयर बेल्ट है जो सम्मंधित दुकान से माल स्टॉक्यार्ड तक लाता है ताके वहां से अन्निस्थानों पर डिलिवर किया जा सके हैपी बेंचमार्ग एक वानिजिक केंद्र है जिसमें टेक्स्टाइल हाउसेज और शॉप्स शामिल है यहां विम्हिन सुविधाओं जिससे प्रतेक दुकानों और ब्लॉक में ड्रिंकिंग वोटर सप्लाई के लिए प्रवेशन टॉरंट पाउर की इलेक्रिसिटी सप्लाई के साथ ही इलेक्रिसिटी बैकप आम उपयोग के लिए सी सी टीवी वाइफाई इंटरकॉम्ट के साथ ही रिमोट अपरेटिट गैल्वनाइजड शटर शामिल है यहां पूरे परिवार और दोस्तों के साथ खरीदारी करने के लिए एक सही और रमनी अस्थान है मन भावन और आकरशक डिजाइन, संग्रचनाओं और इसके साथ ही बहुत से अधिक आकरशन वा प्रशंसनिय दुकान एक अविश्वसनिय जगे खरीदारी करने के लिए हैपी बेंचमार्प, हैपी शापिंग कर दो दूस, हैपी खरीजदारी करने के लिए हैपी वार्या भैप्रश कि बढ़मार्यापन प्रेदास क्लिए अविए वार्याप्र अविश्वसनिय में है यह ढ़र आकरशक आकरणावकंप सब्स्थारी कार्यापन झाल झाल